आज हम लोग जो टॉपिक स्टडी करेंगे उसका नाम है Van de graff Generator. क्या नाम है उसका? Van de graff Generator. Topic का नाम है Van de graff Generator. तो ये क्या चीज होती है? तो ये एक डिवाइस है जिससे हम हाई पोटेंशियल क्रिएट करते हैं। हाई पोटेंशियल क्रिएट करने के लिए इस डिवाइस को यूज किया जाता है। इसको यूज करके आप 10 लाख वोल्ट से भी ज्यादा वोल्टेज प्रोड्यूस कर सकते हो। मतलब अगर हमें 10 लाख वोल्ट से ज्यादा वोल्टेज प्रोड्यूस करना होता है तो उसके लिए हम ये डिवाइस यूज करते हैं। क्या नाम है इसका? Van de graff Generator. तो सबसे पहले हम इसका प्रिंसिपल समझेंगे कि ये किस प्रिंसिपल पे काम करेगा और उसके बाद में ये दिखने में कैसा होगा, वो सारी चीजें अपन स्टडी करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अपन प्रिंसिपल समझते हैं। पहले बात करेंगे प्रिंसिपल की। तो ये जो डिवाइस है इसका प्रिंसिपल समझने के लिए मान लो कि हमारे पास में एक स्फेयर है, होलो स्फेयर, ये मेटल का बना हुआ है और इसके ऊपर चार्ज है क्यू। मान लो इसको आपने चार्ज कर रखा है तो इसमें चार्ज की वैल्यू कितनी है? क्यू। ये एक स्फेयर है, इसकी रेडियस है सपोज करो कैपिटल आर और इस पे चार्ज कितना है? कैपिटल क्यू, है ना। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, Van de graff Generator का प्रिंसिपल समझ रहे हैं। तो ये एक स्फेयर है और इस स्फेयर के ऊपर चार्ज की वैल्यू कितनी है? कैपिटल क्यू, और इसकी रेडियस कितनी है? आर। तो ये बताओ कि इसकी सरफेस के ऊपर जो पोटेंशियल होगा वो पोटेंशियल कितना होगा। तो किसी भी चार्ज स्फेयर की सरफेस पे जो पोटेंशियल है उसका फॉर्मूला क्या होता है? तो V equals to, इसकी सरफेस पे जो पोटेंशियल होगा उसको लिखेंगे V equals to K Q by R, K Q by R. ठीक है भाई, ये जो कंडक्टर है चार्ज कंडक्टर, इसकी सरफेस पे जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा? के क्यू बाई आर के बराबर होगा। और हमने एक चीज और पढ़ रखी है कि किसी भी चार्ज कंडक्टर के अंदर उतना ही पोटेंशियल होता है जितना उसकी सरफेस पे होता है। तो इसके सेंटर पे या और किसी जगह पे अगर आपको पोटेंशियल पूछा जाए तो पोटेंशियल कितना होगा? तो उतना ही होगा जितना इसकी सरफेस के ऊपर है, है ना। सिंपल सी बात है, समझ में आ गई होगी। तो हमने क्या किया, एक मेटल का स्फेयर कंसिडर किया, होलो स्फेयर, और उसको चार्ज किया। चार्ज करने से उसके ऊपर चार्ज की वैल्यू आ गई कैपिटल क्यू और रेडियस आर है, इसलिए इसकी सरफेस पे जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा? के क्यू बाई कैपिटल आर के बराबर होगा। अब हमने क्या किया, इसके अंदर एक और छोटा स्फेयर रख दिया और इसकी रेडियस है स्मॉल are, और इसको भी चार्ज दिया हमने। मान लो इसको किसी तरीके से हमने चार्ज कर रखा है। ये एक वायर है जिससे ये स्फेयर कनेक्टेड है, अंदर वाला छोटा स्फेयर, और यहाँ पे कुछ इंसुलेटर टाइप का कुछ मटेरियल लगा रखा है जिससे ये जो वायर है ये इस बाहर वाले स्फेयर को टच नहीं कर रहा है। हमने इसको चार्ज दिया तो चार्ज कहाँ पे आ गया? अंदर वाले स्फेयर के ऊपर आ गया। ये चार्ज है स्मॉल क्यू, रेडियस कितनी, कितनी है इसकी? Small are. अगर आपको पूछा जाए कि इस स्मॉल आर रेडियस की स्फेयर की सरफेस के ऊपर पोटेंशियल कितना होगा, तो ये पोटेंशियल कितना होगा? देखो बाहर वाले सरफेस की, बाहर वाला जो स्फेयर है इसकी सरफेस पे पोटेंशियल कितना है?
K Q by capital R. छोटा स्फीयर है, उस पर चार्ज है क्यू, रेडियस है आर, तो इसकी सरफेस पे पोटेंशियल कितना होगा? तो इसकी सरफेस पे पोटेंशियल होगा वी, इसको वी डैश लिख देते हैं, K Q by small R, है ना। तो बड़े स्फीयर की सरफेस पे पोटेंशियल इतना है, छोटे स्फीयर की सरफेस पे पोटेंशियल इतना है खुद के चार्ज की वजह से। लेकिन हमने एक टॉपिक पढ़ रखा है, हमने एक चीज पढ़ रखी है कि अगर हम दो या दो से ज्यादा चार्जेस को पास पास रखते हैं तो किसी पॉइंट पे अगर पोटेंशियल कैलकुलेट करना हो तो उन दोनों चार्जेस का या ज्यादा जितने भी चार्जेस हैं सिस्टम में उन सबका अलग-अलग पोटेंशियल कैलकुलेट करके ऐड किया जाता है, तब जाके अपने पास टोटल पोटेंशियल आता है। तो अगर मुझे ये कैलकुलेट करना हो कि इस बड़े वाले स्फीयर की सरफेस पे जो टोटल पोटेंशियल है वो कितना होगा खुद के चार्ज की वजह से और इस वाले चार्ज की वजह से, तो वो हम कैलकुलेट करके देखते हैं। तो वी कैपिटल आर ये है बड़े स्फीयर की सरफेस पे टोटल पोटेंशियल। ये मैं सिंबल यूज कर रहा हूँ, वी ब्रैकेट में कैपिटल आर इसलिए लिखा है ताकि हमको ये समझ में आ जाए कि बड़ा जो स्फीयर है उसकी सरफेस पे पोटेंशियल हम कैलकुलेट कर रहे हैं। खुद के चार्ज की वजह से इसकी सरफेस पे पोटेंशियल कितना है, तो K Q by capital R. इसकी खुद के चार्ज की वजह से जो सरफेस पे पोटेंशियल है वो कितना है, K Q by capital R. और ये जो छोटा स्फीयर है इसके सेंटर से बड़े स्फीयर की जो सरफेस है वो कितना दूर है, कैपिटल आर डिस्टेंस पे है। चार्ज कितना है इसके ऊपर, स्मॉल क्यू। तो बताओ इस छोटे स्फीयर पे जो स्मॉल क्यू चार्ज है उसकी वजह से इसके सेंटर से कैपिटल आर डिस्टेंस पे ये जो बड़ा स्फीयर है इसकी सरफेस पे पोटेंशियल कितना होगा, ये होगा K Q by capital R. फिर फॉर्मूला क्या है, के क्यू बाई आर, है ना। हमें छोटे स्फीयर की सरफेस पे जो चार्ज है उसकी वजह से पोटेंशियल कैलकुलेट करना है, और कहां पे कैलकुलेट करना है, बड़े स्फीयर की सरफेस के ऊपर। और बड़ा स्फीयर छोटे स्फीयर के सेंटर से कितना दूर है, आर डिस्टेंस पे है। तो इस पूरे चार्ज को इसके सेंटर पे मानते हुए इससे आर डिस्टेंस पे जो पोटेंशियल है वो कितना होगा, K small Q divided by capital R के बराबर होगा। तो ये अपने पास क्या आ गया, ये आ गया इस बड़े स्फीयर की सरफेस पे टोटल पोटेंशियल। अब इसी तरीके से हम क्या करेंगे, जो छोटा स्फीयर है उसकी सरफेस पे पोटेंशियल कैलकुलेट करेंगे। जो छोटा स्फीयर है इसकी सरफेस पे पोटेंशियल कितना होगा, तो इसके खुद के चार्ज की वजह से, इस पे जो खुद का चार्ज है स्मॉल क्यू, इसकी वजह से पोटेंशियल कितना है, K small Q upon small R, ठीक है। और हमको पता है कि जो बड़ा स्फीयर है इसकी सरफेस पे जितना पोटेंशियल है इतना ही पोटेंशियल पूरे वॉल्यूम में होता है। तो इस छोटे स्फीयर को बड़े स्फीयर पे जो चार्ज है उसकी वजह से कितना पोटेंशियल मिल रहा होगा, तो इसकी सरफेस पे जितना पोटेंशियल है उतना ही, कितना, K Q by capital R.
देखो दोबारा समझो इसको। मान लो कि हमारे पास दो स्फेयर हैं, ये एक बड़ा स्फेयर है होलो स्फेयर, और इसके अंदर एक छोटा स्फेयर रखा हुआ है। जो बड़ा वाला स्फेयर है इसको हमने चार्ज दे रखा है कैपिटल क्यू, इसकी रेडियस है कैपिटल आर, ठीक है। और जो छोटा स्फेयर है इसको चार्ज दे रखा है स्मॉल क्यू और इसकी रेडियस है स्मॉल आर। ये जो बड़े वाला स्फेयर है इसकी सरफेस पे जो चार्ज है इसकी वजह से जो पोटेंशियल क्रिएट होगा वो होगा K Q by capital R. और जो छोटा स्फेयर है इसकी वजह से, मतलब इसके खुद के चार्ज की वजह से इसकी सरफेस पे जो पोटेंशियल आएगा वो कितना होगा, K small Q by small R, ठीक है। ये छोटे स्फेयर का पोटेंशियल है, लेकिन क्योंकि ये दोनों स्फेयर पास पास रखे हैं इसलिए इन दोनों पे जो चार्ज है उनकी वजह से दोनों पे कुछ कुछ पोटेंशियल आएगा। बड़े स्फेयर की सरफेस पे जो टोटल पोटेंशियल है वो कितना होगा, तो खुद के चार्ज की वजह से पोटेंशियल कितना है K Q by capital R. छोटे स्फेयर से कितना दूर है बड़ा स्फेयर, कैपिटल आर डिस्टेंस पे है, तो इसकी वजह से जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, K small Q by capital R, ठीक है, क्योंकि स्मॉल क्यू चार्ज की वजह से पोटेंशियल देखा जा रहा है। इसी तरीके से जो छोटा स्फेयर है इसकी सरफेस पे टोटल पोटेंशियल कितना होगा, तो खुद के चार्ज की वजह से पोटेंशियल कितना है K Q by small R. और बताओ कि बड़ा जो स्फेयर है क्या इसकी सरफेस पे जितना पोटेंशियल होता है उतना इसके अंदर होता है, उतना ही होता है। इसलिए इस छोटे स्फेयर की सरफेस पे जो टोटल पोटेंशियल आपको मिल रहा होगा खुद के चार्ज की वजह से इतना है, और इस बड़े स्फेयर की सरफेस पे उतना ही पोटेंशियल, जितना पोटेंशियल है उतना इसके वॉल्यूम में होगा। इसलिए इस छोटे स्फेयर के ऊपर जो बड़े स्फेयर की वजह से पोटेंशियल आएगा वो कितना आएगा, K Q by capital R आएगा। तो ये टोटल पोटेंशियल हमने दोनों का कैलकुलेट कर लिया। अब मैं छोटे स्फेयर के पोटेंशियल में से बड़े स्फेयर का पोटेंशियल माइनस करके देखता हूं, V small R minus V capital R. मैंने क्या किया, जो छोटा स्फेयर है उसका जो पोटेंशियल है उसमें से बड़े स्फेयर का पोटेंशियल माइनस करके देखा। माइनस करेंगे तो देखो ये K Q by capital R वाली टर्म दोनों में कैंसिल हो जाएगी, ये इसमें भी है और इसमें भी है, तो इसमें से ये माइनस किया जा रहा है, तो ये बचेगा इधर K Q by small R, और ये और ये तो कैंसिल हो चुका है, तो इधर क्या बचेगा minus K Q by capital R. K Q अगर आप कॉमन ले लो तो one upon small R minus one upon capital R, ये अपने पास में V small R minus V capital R की वैल्यू आ गई। अब एक चीज सोच के बताओ कि हमने ये जो पोटेंशियल का डिफरेंस कैलकुलेट किया है छोटे स्फेयर और बड़े स्फेयर के बीच में, ये जो वैल्यू अपने पास निकल के आएगी ये हमेशा पॉजिटिव होगी या हमेशा नेगेटिव होगी, या दोनों हो सकती है? देख के बताओ। क्यू की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव लेंगे अपन, ये जो स्मॉल क्यू लिया जा रहा है ये तो पॉजिटिव है, ये वाला जो स्मॉल क्यू है ना ये तो पॉजिटिव है। तो आपको बताना है कि बताओ कि ये जो डिफरेंस अपन ने कैलकुलेट किया है इस फॉर्मूले से, ये जो डिफरेंस है ये हमेशा पॉजिटिव आएगा या हमेशा नेगेटिव आएगा?
सोचो एक बार। अच्छा ये बताओ स्मॉल are ज्यादा है या कैपिटल आर? कैपिटल आर अगर ज्यादा है तो ये वैल्यू कम आएगी, ये वैल्यू ज्यादा होगी, ज्यादा में से कम माइनस करोगे तो आंसर क्या आएगा, हमेशा पॉजिटिव आएगा। भाई क्यू तो हमेशा पॉजिटिव ही है, तो स्मॉल आर छोटा है कैपिटल आर बड़ा है, तो ये वैल्यू बड़ी आएगी, ये वैल्यू छोटी आएगी, तो इसका मतलब ये डिफरेंस हमेशा पॉजिटिव आएगा। और पॉजिटिव डिफरेंस आने का मतलब क्या है कि छोटे स्फीयर का जो पोटेंशियल है वो ज्यादा है और बड़े स्फीयर का पोटेंशियल कम है, तभी तो इनका डिफरेंस क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। भाई बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू माइनस करोगे तभी तो डिफरेंस पॉजिटिव आएगा। बड़ी वैल्यू कौन सी है, देखो V R, V small R minus V capital R किया आपने, यानी छोटे स्फीयर का पोटेंशियल माइनस बड़े स्फीयर का पोटेंशियल, ठीक है। और ये डिफरेंस कैसा निकल के आ रहा है, पॉजिटिव। इसका मतलब क्या है कि जो छोटा स्फीयर है इसका पोटेंशियल क्या है, ज्यादा, और बड़े स्फीयर का पोटेंशियल क्या है, कम है। भाई ज्यादा में से कम माइनस करोगे तभी तो आप आंसर पॉजिटिव मिलेगा आपको। तो इसका मतलब ये निकला कि ये जो छोटा स्फीयर है ये क्या होगा, हाई पोटेंशियल पे होगा हमेशा, और ये जो बड़ा स्फीयर है ये क्या होगा, हमेशा लो पोटेंशियल पे होगा, क्योंकि इनका जो डिफरेंस है वो पॉजिटिव आ रहा है। इसका पोटेंशियल माइनस इसका पोटेंशियल हमने कैलकुलेट किया तो वो पॉजिटिव आया, जिसका मतलब ये निकला कि ये हाई पोटेंशियल पे है और ये लो पोटेंशियल के ऊपर है। तो इससे क्या फर्क पड़ेगा, तो अब देखो अगर मैं इस, इन दोनों स्फीयर को एक वायर से कनेक्ट कर दूं तो क्या होगा, इसका पोटेंशियल ज्यादा है और इस स्फीयर का पोटेंशियल कम है, और चार्ज हमेशा की तरफ फ्लो होता है, पॉजिटिव चार्ज हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो होता है। इसका मतलब ये जो छोटा स्फीयर है यहां से चार्ज बड़े स्फीयर की तरफ फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब किसके ऊपर आना स्टार्ट हो जाएगा, बड़े स्फीयर के ऊपर। अब जैसे ही आप इसको चार्ज दोगे, छोटे स्फीयर को जो भी चार्ज दिया जाएगा वो पूरा का पूरा चार्ज कहाँ पे आ जाएगा, बड़े स्फीयर के ऊपर आ जाएगा, क्योंकि छोटे वाला स्फीयर हमेशा क्या रहेगा, हाई पोटेंशियल पे रहेगा। भाई चार्ज की वैल्यू यहाँ पे मैटर नहीं कर रही है, चार्ज चाहे ज्यादा हो या कम हो, ये जो डिफरेंस है ये पॉजिटिव इस वजह से आ रहा है क्योंकि वन अपॉन स्मॉल आर ज्यादा है और वन अपॉन कैपिटल आर कम है। ज्यादा में से कम माइनस करेंगे तो डिफरेंस पॉजिटिव आ रहा है। इसका मतलब जितना भी चार्ज इस छोटे स्फीयर को दिया जा रहा है वो पूरा का पूरा कहाँ पे ट्रांसफर होगा, इस बड़े स्फीयर के ऊपर ट्रांसफर होगा, क्योंकि ये हाई पोटेंशियल पे रहेगा, ये लो पोटेंशियल पे रहेगा, और पॉजिटिव चार्ज हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो होता है। तो हमको एक बात समझ में आई कि जब भी हम इस छोटे स्फीयर को चार्ज करेंगे, मतलब चार्ज देंगे, वो सारा का सारा चार्ज कहाँ पे चला जाएगा, बड़े स्फीयर की सरफेस पे, और बड़े स्फीयर का पोटेंशियल कंटिन्यूअसली बढ़ता जाएगा, क्योंकि अगर कोई भी कंडक्टर चार्ज को स्टोर करता है तो चार्ज की वैल्यू बढ़ने के साथ साथ उसका पोटेंशियल भी क्या होता है, इंक्रीज होता जाता है। इसका मतलब इस बड़े स्फीयर का पोटेंशियल कंटिन्यूअसली बढ़ता जाएगा। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, छोटे स्फीयर को चार्ज देते हैं और ये चार्ज बड़े स्फीयर, बड़ा जो स्फीयर है ना इसके ऊपर ट्रांसफर होता रहता है।
आप बोलोगे सर वैसे ही चार्ज कर देते इसको, ये इतना अरेंजमेंट करने की जरूरत क्या है? तो आपको पता है कि हर एक कंडक्टर की चार्ज को स्टोर करने की एक कैपेसिटी होती है। जैसे वो मैक्सिमम पोटेंशियल तक चार्ज होता है उसके बाद में वो ज़्यादा चार्ज एक्सेप्ट नहीं कर सकता और ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने, हमने क्या किया, एक तरीका निकाला कि इस छोटे स्फीयर को किसी तरीके से हमने इसके अंदर रख दिया और हमने देखा कि इस छोटे स्फीयर का पोटेंशियल ज़्यादा आ रहा है और बड़े का कम आ रहा है। तो जब भी इसको चार्ज दिया जाएगा वो सारा का सारा चार्ज किस पे ट्रांसफर होगा, इस पे, और वो चार्ज इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्या है कि चार्ज हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल फ्लो होता है। तो हमने क्या किया, इसको जो चार्ज दिया है ये इसको लेना पड़ रहा है, इसकी जो कैपेसिटी है एक तरह से मान लो 10 वोल्ट तक चार्ज होने की कैपेसिटी है, तो हम इसको 10 वोल्ट से भी ज़्यादा चार्ज कर सकते हैं अगर हम ये अरेंजमेंट करें तो। ये स्पेशल अरेंजमेंट किया अपन ने। इससे क्या है कि हमने एक कंडक्टर को हाई पोटेंशियल पे रखा, दूसरे को लो पोटेंशियल पे, और उनके बीच में चार्ज का फ्लो स्टार्ट करवा दिया, तो चार्ज जाता रहेगा इसके ऊपर, ठीक है। अच्छा, ये जो चार्ज है कब तक जाता रहेगा? तो देखो यहाँ पे करीब करीब 10 लाख वोल्ट तक का पोटेंशियल हम बड़े स्फीयर की सरफेस पे क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन इससे ज़्यादा जैसे वोल्टेज अगर आप बढ़ाओगे तो क्या होगा, आसपास की जो एयर है वो इस हाई, अ, चार्ज की वजह से या हाई वोल्टेज की वजह से आयोनाइज होना स्टार्ट हो जाएगी। क्योंकि आपको पता है जैसे इसको चार्ज करोगे, चार्ज बढ़ने के साथ साथ इसका पोटेंशियल बढ़ेगा, और पोटेंशियल बढ़ने के साथ साथ इसके चारों तरफ जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो भी इंक्रीज होगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा तो वो आसपास की जो एयर है उनके जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनके ऊपर फोर्स लगाएगा, और फोर्स लगा के उनको मॉलिक्यूल से, इलेक्ट्रॉन्स को मॉलिक्यूल से बाहर निकालना स्टार्ट कर देगा, जिससे जो एयर के मॉलिक्यूल्स है वो पॉजिटिव आयंस में और, अ, दूसरी चीज क्या प्रोड्यूस हो जाएगी वहां पे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ये मीडियम के अंदर प्रोड्यूस हो जाते हैं। मतलब हाई इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर क्या होगा, हाई वोल्टेज की वजह से जो हाई इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा वो गैस के मॉलिक्यूल्स को आयोनाइज करना स्टार्ट कर देगा। आयोनाइज करने का मतलब क्या है, गैस के मॉलिक्यूल्स में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएंगे, इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकलेगा तो उस आयन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, इसका मतलब वो पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट हो गया। तो इसके आसपास कौन सा रीजन क्रिएट हो गया, एक कंडक्टिंग मीडियम क्रिएट हो गया जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, पॉजिटिव आयंस घूम रहे हैं। अच्छा, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो क्या करेंगे, वो इधर उधर मूव करेंगे आराम से, और ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये उनको अट्रैक्ट करेगा, तो वो आके इससे चिपकना स्टार्ट हो जाएंगे फ्री इलेक्ट्रॉन्स। और अगर इलेक्ट्रॉन आएगा तो अपने साथ नेगेट-, नेगेटिव चार्ज लेके आएगा, तो वो इस पॉजिटिव चार्ज को क्या करना स्टार्ट कर देगा, कैंसिल करना स्टार्ट कर देगा। इसको हम बोलते हैं लीकेज ऑफ चार्ज। चार्ज का लीकेज होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन आके चिपकेंगे इससे, इसकी सरफेस से, इसका जो पोटेंशियल है, चार्ज है, वो कैंसिल होता जाएगा, मतलब, अ, चार्ज कैंसिल होता जाएगा, पोटेंशियल ड्रॉप होता जाएगा, मतलब उससे ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। एक लिमिट तक आप इसको चार्ज कर सकते हो, जैसे 10 लाख वोल्ट तक चार्ज कर दिया, तो उससे ज़्यादा चार्ज करोगे तो क्या होगा, जो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है उससे एयर का ब्रेकडाउन हो जाएगा। एयर का ब्रेकडाउन होने का मतलब क्या है कि वो एक कंडक्टिंग मीडियम की तरह बिहेव करने लग जाएगी, और उससे फर्क ये पड़ेगा कि इस पे चार्ज और ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो पाएगा। तो अगर आपको और ज़्यादा चार्ज करना है तो आप एक तरीका काम में ले सकते हो कि इसको वैक्यूम में रख दो। फिर इस डिवाइस को अगर वैक्यूम में रख दोगे तो इसके आसपास क्या होगा, एयर ही नहीं होगी, और जब एयर नहीं होगी तो भाई एयर नहीं होगी तो एयर का ब्रेकडाउन नहीं होगा, चार्ज का लीकेज नहीं होगा, तो इसको और ज़्यादा पोटेंशियल तक चार्ज किया जा सकता है। तो ये एक तरीका होता है। तो ये प्रिंसिपल था इसका। प्रिंसिपल क्या है कि हमको दो कंडक्टर लेने होते हैं, जिसमें से एक को, अ, दूसरे के अंदर रखना होता है। एक छोटा कंडक्टर होता है, छोटा स्फीयर होता है, मान लो एक बड़ा स्फीयर होता है, तो छोटे स्फीयर को जो भी चार्ज दोगे ये हाई पोटेंशियल पे होने की वजह से सारा का सारा चार्ज कहाँ पे ट्रांसफर कर देगा, बड़े स्फीयर के ऊपर ट्रांसफर कर देगा। तो ये इसका बेसिक प्रिंसिपल है। समझ में आया क्या ये, है ना? तो ये पूरी कैलकुलेशन करके हमने समझा इसको। अब ये दिखने में कैसा होगा डिवाइस, तो अब इसका डायग्राम बना के समझते हैं थोड़ा सा। तो दिखने में ये ऐसा होता है, इसके अंदर एक मेटल का स्फीयर होगा ऐसा, ये क्या है, एक मेटल का स्फीयर, और इसको एक इंसुलेटिंग स्टैंड के ऊपर रखा हुआ होता है। एक सिलेंड्रिकल ऐसे कॉलम होता है, उसके ऊपर इसको रखा हुआ होता है, ठीक है। और ये नीचे क्या होता है, नीचे होता है यहाँ पे इसका बेस, बेस मतलब जिसपे ये टिका हुआ रहेगा, ये इसका बेस हो गया, ठीक है, इस बेस के ऊपर ये टिका हुआ है। अच्छा, इस ये के, ये किसका बना है, ये वाला पोर्शन मेटल का बना है, ये मेटल का स्फीयर है, नीचे से इसको काट रखा है तो ये थोड़ा अंदर से खाली है, ठीक है। ये ऊपर वाला इस पूरा मेटल का है, ये इंसुलेटिंग स्टैंड हो गया। इसके बाद में इसके अंदर दो पुली होती हैं जिनके ऊपर एक बेल्ट घूमता रहता है, ये एक इंसुलेटिंग बेल्ट होता है। ये बेल्ट भी कैसा होगा, इंसुलेटिंग होगा, इंसुलेटिंग मटेरियल का बना हुआ रहेगा। तो ये दो पुलीज हैं, इस नीचे वाले पुली को हम मोटर से घुमाते हैं, और मोटर से घूमेगा, अगर ये पुली घूमेगी तो ये बेल्ट इधर से ऊपर जाएगा, इधर से नीचे आएगा, और इस तरीके से इसके ऊपर ये रोटेट होता रहेगा, ठीक है। यहाँ पे चार्ज का एक सोर्स होता है जिससे इस बेल्ट को चार्ज दिया जाता है। यहाँ पे सोर्स रहेगा जिससे हम क्या करेंगे, इस बेल्ट को चार्ज देंगे। जैसे इस बेल्ट को चार्ज मिलेगा, ये चार्ज इस बेल्ट के साथ साथ, क्योंकि बेल्ट घूम रहा है तो बेल्ट के साथ साथ ऊपर जाएगा। अब यहाँ पे हम एक ब्रश टाइप चीज लगा देते हैं और उस ब्रश को कनेक्ट कर देते हैं बड़े स्फीयर से। ये एक ब्रश टाइप की चीज हो गई। तो जैसे ये पॉजिटिव चार्ज जो कि इस बेल्ट के साथ साथ ऊपर जा रहा है, ये बेल्ट के साथ साथ ऊपर जा रहा है पॉजिटिव चार्ज, तो ये जैसे ही यहाँ पे पहुंचेगा तो ये जो ब्रश है ये मेटल का बना हुआ होता है, तो इस, इसके थ्रू ये क्या आ जाएगा, आउटर स्फीयर की सरफेस पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे ये न्यूट्रल हो गया बेल्ट, फिर यहाँ पे वापस गया और यहाँ से होता हुआ जब वापस यहाँ पे आएगा तो ये वापस चार्ज लेगा और इस चार्ज को लेके और ये व-, यहाँ पे छोड़ के आएगा। मतलब ये बाहर वाले स्फीयर के ऊपर चार्ज कंटिन्यूअसली बढ़ाता रहेगा। जितनी देर के लिए आप इसको चलाओगे चार्ज यहाँ से जाएगा, है ना, इस ब्रश के थ्रू कहाँ पे आएगा, आउटर स्फीयर के ऊपर आएगा, फिर ये वापस जाएगा, फिर वापस चार्ज को लेके आएगा। तो इस तरीके से आउटर स्फीयर पे चार्ज की वैल्यू क्या होती जाएगी, कंटिन्यूअसली बढ़ती जाएगी। तो इसमें बेसिक कॉन्सेप्ट वही लगाया हमने, ये वाला अंदर वाला सिस्टम छोटे स्फीयर की तरह काम कर रहा है और ये जो बाहर स्फीयर लगा रखा है ये, ये बड़े वाले स्फीयर की तरह काम कर रहा है। यहाँ पे चार्ज का एक सोर्स लगा दिया जिससे चार्ज हम इसको देते रहें और ये चार्ज इस बेल्ट के थ्रू यहाँ तक ब्रश तक पहुंचेगा और ब्रश से होता हुआ इस आउटर स्फीयर की सरफेस पे आ जाएगा।
तो ये प्रोसेस चलती रहेगी यहाँ पे, है ना। तो ये इसका आ, मतलब कंस्ट्रक्शन अगर आपको पूछे कि भी कैसा होता है दिखने में, तो ये आप कंस्ट्रक्शन में बता सकते हो कि इसके अंदर एक मेटल का होलो स्फेयर होता है, फिर उसको एक सिलेंड्रिकल कॉलम के ऊपर रखा हुआ होता है, इंसुलेटेड कॉलम, ठीक है। उसके बाद में एक बेस होगा जिसके ऊपर ये टिका हुआ रहेगा, और दो पुली होती हैं जिसमें से नीचे वाली पुली को हम मोटर से घुमाते हैं जिससे इसके ऊपर बेल्ट रोटेट करता है, और बेल्ट के साथ में यहाँ पे एक चार्ज का सोर्स कनेक्ट कर देते हैं जो कि चार्ज को एक्सेप्ट करता है, चार्ज को लेगा और यहाँ पे ब्रश तक पहुंचाएगा, ब्रश से होता हुआ चार्ज आउटर स्फीयर के ऊपर आ जाएगा। इस तरीके से ये काम करेगा। समझ में आया क्या? तो अगर आपको पूछे कि क्या यूज है Van de graff Generator का, तो यूज क्या बताओगे? हाई पोटेंशियल क्रिएट करने के लिए हम इसको यूज करते हैं। 10 लाख वोल्ट से भी ज़्यादा वोल्टेज का पोटेंशियल इसकी हेल्प से क्रिएट किया जा सकता है। यूज कहाँ करते हैं इसको? तो मोस्टली हम इसको एक्सपेरिमेंट्स वगैरह में यूज करते हैं। किसी चार्ज पार्टिकल को जब एक्सेलरेट करना होता है, उसकी स्पीड बढ़ानी होती है, तब हम हाई पोटेंशियल यूज करते हैं। तो वो हाई पोटेंशियल इसी डिवाइस से प्रोड्यूस किया जाता है। किसी चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए हमें एक हाई पोटेंशियल डिफरेंस की ज़रूरत होती है, तो वो हाई पोटेंशियल कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपन? तो इस डिवाइस की हेल्प से कर सकते हैं। तो एक्सपेरिमेंट्स वगैरह में ये काम आता है अपने, ठीक है। मोस्टली किस में काम आएगा? एक्सपेरिमेंट्स में काम आएगा। ये अगर आपने कभी कोई वीडियो वगैरह में देखा हो तो कि ये ऐसे मेटल का स्फीयर होता है जिसको ऐसे अपन टच करते हैं तो अपने बाल खड़े हो जाते हैं, इस तरीके से डिवाइस होता है। अगर आपने कभी देखा हो तो बाल खड़े क्यों होते हैं? क्योंकि जैसे आप इसको टच करोगे ना, तो जैसे आप इसको टच करते हो तो आपकी बॉडी के ऊपर भी चार्ज आ जाएगा, और बाल क्या होते हैं? हल्के होते हैं, और बालों के ऊपर अगर पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज आएगा तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, रिपेल करेंगे तो एक दूसरे से दूर चले जाते हैं। तो ये देखोगे अगर ये कई बार क्या होता है, म्यूजियम वगैरह में रखा हुआ होता है।